दिवाली के बाद दिल्ली में प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ता चला जा रहा है। कई इलाकों में वायु गुणवत्ता गंभीर स्तर पर पहुंच चुकी है। दिल्ली में एयर क्वालिटी का स्तर जो है वो सुरक्षित सीमा से बारह गुना ज्यादा पहुंच गया है। तो एयर क्वॉलिटी इंडेक्स 600 के पार पहुंच चुका है और हालात अब भी ज्यादा यहां पर मुश्किलों भरे दिल्ली एनसीआर के लोगों के लिए बने हुए हैं। तो गैस चैम्बर में कहीं ना कहीं दिल्ली तब्दील होती जा रही है। 600 के पार ये आंकड़ा पहुंच चुका है एयर क्वॉलिटी इंडेक्स का। लगातार प्रयास भी यहां पर Kejriwal सरकार के जरिए किए जा रहे हैं, लेकिन फिलहाल राहत अभी लोगों को मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही। तो दिवाली को देखते हुए हालांकि Kejriwal सरकार ने यहां पर लोगों से अपील भी की थी कि वो कम से कम पटाखे जलाए, लेकिन इसके बावजूद भी लोगों ने जमकर आतिशबाजी की और नतीजा ये कि अब दिल्ली जो है वो गैस चैम्बर में तब्दील हो गई है। हरियाणा और पंजाब में जिस तरह से पराली जलाई जा रही है उसके चलते भी जो असर है वो दिल्ली एनसीआर में साफ देखा जा रहा है, यानी कि हवा जहरीली लोगों के लिए। और अब लोगों को सांस लेने में दिक्कत आ रही है, आंखों में जलन हो रही है और अगर हालातों पर जल्द से जल्द काबू नहीं पाया गया तो ये मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ सकती है। तो एयर क्वालिटी का स्तर जो है सुरक्षित सीमा से 12 गुना ज्यादा पहुंच चुका है और इसके साथ ही एयर क्वालिटी इंडेक्स पहुंच चुका है 600 के पार। तो ये साफ आंकड़े बता रहे हैं कि किस तरह से दिल्ली में दिन प्रतिदिन आबोहवा बेहद खराब होती चली जा रही है, जहरीली होती जा रही है और इसका असर सीधे आम लोगों पर पड़ने वाला है यहाँ पर, क्योंकि प्रयास किए जा रहे हैं लेकिन वो प्रयास सफल होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। दिल्ली सरकार जगह जगह पर पानी का छिड़काव कर रही है और इवन भी यहाँ पर जल्द से दिल्ली में अब लागू होने वाला है 4 नवंबर से लेकर 15 नवंबर के बीच, लेकिन राहत आखिरकार लोगों को कब मिलेगी ये देखना होगा।